Hello friends, welcome to my channel. आज मैं डोर हैंगिंग तोरण लेके आई हूँ। बनाना बहुत ही इजी है। अगर वीडियो पे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आप देख सकें। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं इसको। इस पट्टी का वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है। अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। तो देखिए हमने ये डोर हैंगिंग बनाया है, बहुत ही सुंदर है। यहाँ से देखिए हम इसको, ये हमने दो फ्लावर बनाए हैं इसमें, दोनों साइड से ये एक ही जैसा देखिए दिखेगा। और बीच में देखिए हमने यहाँ पे ये दो पत्ती बनाया है। ये पत्ती देखिए, ये पतली वाली पत्ती है। फिर हमने देखिए पिंक कलर से फ्लावर बनाए हैं दो, बीच में हमने दो पत्ती बनाया है। और फिर हमने यहाँ पे देखिए वाइट कलर से ये दो फ्लावर बनाए हैं इसमें और दो पत्ती, और नीचे के साइड पिंक कलर से हमने फ्लावर बनाए हैं। तो बहुत ही खूबसूरत ये बना है। तो यहाँ से देखिए इसकी लंबाई आप अगर और बड़ा बनाना चाहें तो बना सकती हैं। हमने देखिए यहाँ पे चार चैन करके धागे को कट कर देना है। थोड़ा नोट लगाने के लिए बड़ा धागा काट लेना है। तो हम और बनाए हैं, अभी हम दिखा रहे हैं। तो हमने देखिए एक ही साइज का हमने ये बनाया है, आप देख सकते हैं। इसमें लगाने के लिए एक ही साइज का हमने ये डोर हैंगिंग बनाया है। चलिए हम बना के दिखाते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले देखिए हम चैन बनाएंगे। तो हमने एक चैन बनाया, ये दो, तीन, चार। देखिए चार चैन बनाने के बाद हमने जहाँ से स्टार्ट शुरू किया था चैन, देखिए यहाँ से, अब यहाँ से हम इसको गोल करके बंद कर रहे हैं इस तरीके से। देखिए बीच में होल बन गया है। अब इसके ऊपर चैन बनाएंगे। तो हमने एक बनाया, दो, ये तीन, तीन चैन बनाने के बाद देखिए हम एक राउंड इसे क्रोशिया में धागा लेंगे और फिर उसी होल के अंदर से हमें धागे को निकालना है। देखिए और हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसके ऊपर देखिए हम चैन बना रहे हैं, तो एक, दो, ये तीन, तीन चैन बनाने के बाद यहाँ नीचे से देखिए ये जो फंदा है दो, इसी के अंदर से देखिए हम क्रोशिया को डाल रहे हैं, धागे को निकालेंगे। ये जो दो, दो फंदा है इसको हम बंद कर देंगे। ये ऊपर का डिजाइन बन रहा है हमारा। और फिर हम उसी होल में देखिए हम डबल क्रोशिया बनाएंगे।
और फिर ऊपर की साइड हम तीन चैन करके ये डिजाइन बनाएंगे जैसे हमने अभी बनाया। देखिए इन फंदों में से हमें निकालना है। ये दो फंदा जो है इसको हम बंद कर रहे हैं। ये ऊपर का हमारा डिजाइन है। फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऊपर की साइड तीन चैन करेंगे। यहाँ इन फंदों में से देखिए यहाँ से क्रोशिया को डालेंगे, धागे को निकालेंगे और ये दो जो फंदा है इसको हम बंद कर लेंगे और फिर हम आगे डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसमें हम और बना ले रहे हैं। बनाना बहुत ही इजी है, आप ध्यान से वीडियो को देखें और पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए। तो इसके अंदर हम डबल क्रोशिया से बनाते हुए जाना है। ये हमें गोल जैसे बना लेना है। तो देखिए हमने इसको एक गोल बना लिया है। अब यहाँ से देखिए हम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ये दस, तो हमने ये दस डबल क्रोशिया बनाया है इसके अंदर। अब इसको हमें बंद कर लेना है। देखिए हमने जो चैन बनाया है यहाँ से, इसी चैन के अंदर से देखिए क्रोशिया को डाल रहे हैं। यहाँ से धागे को निकाल के इसको हम बंद कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा एक फ्लावर बन गया है। इसके आगे देखिए हम चैन बनाएंगे। तो ये एक हमने बनाया, दो तीन चार पाँच छः सात ये आठ। तो यहाँ पे देखिए हमने आठ चैन लिया है। अब इसके बाद देखिए हम काउंट करेंगे चैन को। तो यहाँ से एक दो ये तीन, यहाँ पे देखिए तीसरे वाले चैन में हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं। ये देखिए बीच में होल बन गया है और ऊपर की साइड हम फिर चैन करेंगे, एक दो ये तीन। तीन चैन करने के बाद देखिए एक राउंड इसे हमें क्रोशिया में लेना है धागा और फिर इसी होल के अंदर यहाँ से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। और ऊपर की साइड हम तीन चैन करेंगे। और देखिए यहाँ नीचे वाले दोनों फंदों में से इनमें से देखिए धागा को निकाल के इसको हम बंद कर देंगे इस तरीके से। और फिर हम उसी होल में फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे। जैसे हमने नीचे का डिजाइन बनाया है बिल्कुल उसी तरीके से हम यहाँ पर भी बनाएंगे।
ऊपर की साइड तीन चैन रखना है और यहाँ से देखिए फंदों में से हम धागे को निकाल के इसको हम बंद कर रहे हैं और फिर आगे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हमने एक साइड में पांच डबल क्रोशिया बनाया है। अब देखिए हम धागा आगे लेके जाएंगे, यहाँ से एक दो, ये दूसरे वाले चैन से देखिए हम यहाँ पे क्रोशिया को डाल रहे हैं। नीचे से ये जो धागा है यहाँ से देखिए हम नीचे की साइड से निकाल रहे हैं इसको दोनों फंदों में से। अब इसके आगे देखिए फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हमने डबल क्रोशिया बनाया है। फिर ऊपर की साइड हमने तीन चैन बना लेना है। इसके बाद देखिए यहाँ से इन दोनों फंदों में से हम धागे को निकालेंगे और बंद कर देंगे। ये ऊपर का डिजाइन हमने बनाया। अब इसके आगे हम पांच और डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए लास्ट का है हमारा, ये डबल क्रोशिया बना रहे हैं और ऊपर की साइड तीन चैन करके नीचे वाले फंदे से यहाँ से इसको हम बंद कर देंगे। तो देखिए हमने ये बना लिया है पांच। अब इसके आगे यहाँ से जो हमने चैन बनाया है इसी चैन के अंदर से इसको हम बंद कर देंगे इस तरीके से। अब यहाँ से देखिए हम धागे को, ये जो धागा है इसको हम कट कर लेंगे। तो ये हमने देखिए ये फ्लावर हमने बना लिया है दोनों। तो देखिए हमने एक डोर हैंगिंग में ये चार फ्लावर हमने बनाए हैं, दो पिंक है और दो वाइट। तो यहाँ से देखिए अब इसको हम ग्रीन कलर लगा रहे हैं। तो पहले हम यहाँ पे एक चैन बना लेंगे। तो देखिए हमने एक चैन बनाया है। अब इसके बाद हम ये पिंक वाला फ्लावर जो है इसमें जोड़ेंगे।
तो देखिए इसके अंदर से हमें यहाँ से इस तरीके से रख लेना है और यहाँ से देखिए हम इसको अब चैन बनाएंगे। इस तरीके से इसको बंद कर लेना है चैन बनाते हुए। अब ऊपर की साइड देखिए हम चैन बना रहे हैं तो हमने एक बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये पंद्रह। तो हमें देखिए पंद्रह चैन बनाया है। अब इसके बाद देखिए हर चैन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पे देखिए इन फंदों में से, चैन के फंदों में से देखिए हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमने एक बनाया, ये दो सिंगल क्रोशिया, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस। तो देखिए हमने इसको, ये पत्ती हमारा बन गया है। हमने इसे दस सिंगल क्रोशिया बनाया। अब इसके बाद देखिए इस पत्ती को हम नीचे की साइड झुकाना बताएंगे। तो ये जो होल है यहाँ से देखिए इस होल में से हम और चैन के अंदर से देखिए क्रोशिया को डाल रहे हैं। अब यहाँ से हम धागे को निकालेंगे। देखिए यहाँ से हमने इसको निकाल लिया है। अब इसको हम दोनों फंदों को बंद कर देंगे। अब ये जो पत्ती है हमारा नीचे की साइड देखिए झुक गया है। अब इसके ऊपर फिर हम चैन बनाएंगे ये दूसरी पत्ती बनाने के लिए। तो हम यहाँ पे पंद्रह चैन बनाएंगे। देखिए हमने इसको पंद्रह चैन बना लिया है। अब हर चैन में से हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक हमने बनाया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस। तो देखिए हमने ये दस सिंगल क्रोशिया इसमें बनाया है इस पत्ती में। अब इसके बाद देखिए यहाँ इस होल से यहाँ से हम क्रोशिया को डालेंगे। आगे की साइड जो चैन है उसके अंदर से देखिए धागे को हम निकाल रहे हैं। ये दोनों फंदों को हम बंद कर लेंगे। ये पत्ती हमारा नीचे की साइड देखिए झुक गया है, देख सकते हैं आप, दोनों साइड में पत्ती बना है। अब देखिए ऊपर हम फिर चैन बनाएंगे तो हमने एक बनाया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये आठ। तो यहाँ पे देखिए हमने आठ चैन बनाया है। अब इसके अंदर हम फ्लावर लगाना बताएंगे आपको। तो देखिए ये दूसरे वाले चैन से यहाँ से हम एक चैन और बना लेंगे। इसी के अंदर से देखिए एक चैन हमने बना लिया है। अब हम क्रोशिया को निकाल लेंगे इसके अंदर से। अब यहाँ पे देखिए हम वाइट कलर का एक फ्लावर लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इसी के अंदर हम रख ले रहे हैं इसको दोनों साइड से। जो धागा है इसमें से देखिए इसको अब हम बंद कर लेंगे इस तरीके से। देखिए हमने इसको बंद कर लिया है। ये हमारा जो फ्लावर है एकदम बीच में आ गया है, आप देख सकते हैं। अब इसके ऊपर फिर हम चैन बनाएंगे तो पंद्रह चैन बनाएंगे पत्ती बनाने के लिए। चलिए एक और पत्ती हम आपको दिखा दे रहे हैं। बिल्कुल आसान है, आप बिल्कुल इसी तरीके से बनाइएगा। तो इसमें हमने पंद्रह चैन बना लिया है। तो देखिए अब यहाँ से हम हर जो चैन है इसके अंदर से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए इसमें हमने एक बनाया है, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस। तो देखिए हमने इसमें दस सिंगल क्रोशिया बना लिया है इस पत्ती में। अब इसके बाद हम इस पत्ती को नीचे की साइड देखिए कैसे करते हैं। यहाँ पे इस होल से धागे को निकाल के यहाँ पे दो जो फंदा है इसको हम बंद कर ले रहे हैं। तो इसी तरीके से हम दूसरा वाला पत्ती भी आगे बना लेंगे और फ्लावर इसमें हम जोड़ लेंगे। तो हम आगे दिखा रहे हैं जोड़ के। तो देखिए हमने इसमें बना लिया है पूरा। हमने इसमें चार फ्लावर बनाए हैं, दो पिंक और दो वाइट, और बीच में हमने छः पत्ती बनाया है। यहाँ पे हम इसको रख दे रहे हैं। अब आगे हम लगा के दिखाएंगे। तो देखिए हमने पट्टी में से लगाना शुरू कर दिया है। यहाँ से हम लगाएंगे जहाँ फर्स्ट है, देखिए पट्टी का डिजाइन यहाँ से हम रख रहे हैं।
ये हम दूसरा ले रहे हैं। अब इसको भी हम रख दे रहे हैं यहाँ पे इस तरीके से। देखिए बीच में हम यहाँ पे एक गैप छोड़ेंगे, हमें इसमें नहीं बनाना है, दूसरे वाले में बनाएंगे। तो देखिए हमने बीच में गैप छोड़ के यहाँ पे आगे रख रहे हैं। तो इसको भी देखिए हम रख ले रहे हैं और यहाँ पे देखिए बीच में हमने एक गैप छोड़ दिया है। तो इसी तरीके से हम आगे और रख लेंगे। तो देखिए हमने इसको रख लिया है। अब इसमें नोट लगा लेना है। तो हमने देखिए ए, एक गैप छोड़ के नोट लगा लिया है दो दो का। तो ये हमारी तोरण बनके कंप्लीट हो गई। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ। Thank you.